Hello friends, welcome to EduACS, your education mentor. So friends, चलिए देखते हैं NEET UG में क्या लेटेस्ट अपडेट है, काउंसलिंग कहाँ तक पहुँची है, कौन कौन से स्टेट्स के काउंसलिंग फॉर्म आ चुके हैं और किसके फॉर्म नहीं आए हैं। अभी फ़िलहाल आप EduACS की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर हो। जैसे कि आपने लास्ट टाइम भी वीडियोस में देखा होगा कि आपको सारे स्टेट्स के वीडियो के जो अपडेट्स हैं वो यहाँ से मिल जाते हैं। फ़िलहाल सबसे पहले शुरू करेंगे एमसीसी की काउंसलिंग से, जो कि मोस्ट अवेटेड काउंसलिंग थी फ़िलहाल अभी तक। ऑल इंडिया कोटा की काउंसलिंग जो होनी है, एम्स की काउंसलिंग होनी है और जो डीम्ड की काउंसलिंग होनी है। आप सभी को पता है कि 6 जनवरी की जो डेट है सुप्रीम कोर्ट की, तब तक के ये काउंसलिंग फ़िलहाल अभी पोस्टपोन्ड है। बट कल ही इसमें एक ऑफिशियल नोटिस आई है जिसमें जो ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जिनको अपनी कैटेगरी चेंज करनी होती है, एनआरआई कैटेगरी से काउंसलिंग करनी रहती है प्राइवेट डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ के लिए, तो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए ये नोटिस कल आई थी कि आप अपनी कैटेगरी चेंज कर सकते हो अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करके। 30 तारीख से लेकर 2 तारीख तक के बीच में आप अपने डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हो, अपना embassy certificate, sponsorship affidavit, relationship affidavit और आपका स्पॉन्सर का पासपोर्ट, ये सब अपलोड करके आप अपनी कैटेगरी चेंज कर सकते हो, जिससे कि ये काफ़ी अच्छा ग्रीन सिग्नल आप ये भी दे सकते हो कि काउंसलिंग का धीमे धीमे ही सही लेकिन काउंसलिंग स्टार्ट हो रही है। तो होपफुली 6 तारीख के बाद काफ़ी अच्छी उम्मीद है कि एमसीसी की काउंसलिंग भी एक्टिव हो जाएगी, जैसे फ़िलहाल अभी स्टेट की काउंसलिंग एक्टिव हो गई है। फ़िलहाल अगर आप देखें तो धीमे धीमे इस बार काउंसलिंग एक्टिव हुई है, तो ज़्यादा लोगों को पता नहीं है, लेकिन आधे से ज़्यादा स्टेट्स इंडिया में अपने एप्लीकेशन फॉर्म निकाल चुके हैं। आईपीयू का रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी हो चुका है, पहले ही हो चुका है। आईपीयू अपना रजिस्ट्रेशन ख़त्म कर चुका है। अब डीयू की काउंसलिंग इसलिए रुकी है बिकॉज डीयू की जो काउंसलिंग होती है वो एमसीसी के साथ में होती है, डीयू अपनी अलग से काउंसलिंग नहीं कराता है। तो दिल्ली वाले स्टेट्स के लिए जो आईपीयू की काउंसलिंग थी उसके रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं, और दिल्ली की जो काउंसलिंग है डीयू कोटा की, वो आपको एमसीसी के साथ ऑल इंडिया कोटा के साथ ही ऑप्शन मिलेगा अपनी चॉइस फिलिंग करने का फ्रेंड्स। उसके बाद अगर हम देखते हैं तो अभी गोवा रुका हुआ है, लेकिन गुजरात का अगर आप स्टेटस देखते हो तो गुजरात ने अपना फर्स्ट राउंड का सब कुछ करा लिया है, फॉर्म फिल करा लिया है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा लिया है। अब वो फाइनल अपना चॉइस फिलिंग लेगा और होपफुली ये चॉइस फिलिंग 6 तारीख के बाद ही ली जाएगी। हिमाचल प्रदेश में भी फर्स्ट राउंड का आपका रजिस्ट्रेशन हो चुका है, डेट फिनिश हो गई है, अब रिजल्ट आएगा फर्स्ट राउंड का, चॉइस फिलिंग होगी, फिर रिजल्ट आएगा और उसके बाद आपका इसका फर्स्ट राउंड का अलॉटमेंट होगा। होपफुली ये भी आपके एमसीसी के फर्स्ट राउंड के बाद होगा। तो फिलहाल अभी जो स्टूडेंट्स को ध्यान देना था कि जिस भी स्टेट में आपको काउंसलिंग करनी है, जो भी आपने स्टेट अपने लिए सिलेक्ट किया, जो भी स्टेट आपने अपने स्कोर के हिसाब से टारगेट किया है, आपका रजिस्ट्रेशन वहाँ पे मिस आउट ना हो जाए। बिकॉज जैसे काउंसलिंग की जो हैबिट होती है, रूटीन, हमको पता है कि एक साथ काउंसलिंग स्टार्ट होती है, लेकिन इस बार कुछ अलग तरीके से काउंसलिंग हो रही है। धीमे धीमे स्टेट्स अपने एप्लीकेशन निकाल रहे हैं, तो काफ़ी स्टूडेंट्स अब फ़ोन करते हैं, पूछते हैं कि सर ये स्टेट का फॉर्म तो नहीं मिस हो गया है। तो आपको बस ये देखना है कि आपके स्टेट का फॉर्म ना मिस हो जाए, कहीं पर रजिस्ट्रेशन निकल रहा है और आपके स्कोर के लायक है तो आप उसको एटलीस्ट इनरोल करा के चलो। कर्नाटका में भी फर्स्ट राउंड के लिए रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं। अगर किसी स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन यहाँ पे मिस हो गया है तो आपको नर्वस होने की बात नहीं है। फर्दर राउंड में, राउंड टू में वरना राउंड थ्री में कर्नाटका दोबारा से ओपन करेगा, उसमें आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। अब कर्नाटका में फ़िलहाल रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल हो गए थे, आपका सिग्नेचर और फोटोग्राफ सबमिट हो गया था। अब डॉक्यूमेंट अपलोडिंग की नोटिस आएगी, उसके बाद आप यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड करोगे, उसके बाद चॉइस फिलिंग की नोटिस आएगी, तो आप यहाँ पे अपनी चॉइस का प्रेफरेंस देंगे, उसके बाद आपका अलॉटमेंट आएगा। केरला के लिए भी मेरिट लिस्ट आ गई है, फर्स्ट राउंड का स्कोर अपलोडिंग हो चुकी है सब कुछ केरला में। अब आप लोग उससे चॉइस फिलिंग ली जाएगी। चॉइस फिलिंग कहीं की भी फिल करते हो आप तो चॉइस फिलिंग से पहले उसी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आपके सामने सीट मैट्रिक्स आती है, जिससे आपको पता चल जाता है कि कौन कौन से कॉलेज आपके सामने अवेलेबल है, कौन सी कैटेगरी के अंदर से आपको सीट को फिल करना है। अदर स्टेट में बेसिकली आप लोग मेन कैटेगरी से सीट को फिल करते हो और कॉलेज की फ़ीस भी आ जाती है, जिससे कि आपको आइडिया मिल जाता है कि किस भी कॉलेज की हम चॉइस फिलिंग कर रहे हैं, इसमें मेरी कॉस्ट ऑफ education क्या जाने वाली है। तो ये सारी डिटेल को देखने के बाद ही आपको चॉइस फिलिंग अपनी देनी है। महा मध्य प्रदेश का देखते हैं तो मध्य प्रदेश ने अपने फर्स्ट राउंड के रजिस्ट्रेशन ओपन कर दिए हैं। इसमें मध्य प्रदेश के बच्चे भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, अदर स्टेट वाले बच्चे भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। लास्ट डेट इसने अभी कोई मेंशन नहीं करी गई है। इलेवन हंड्रेड रुपीज़ का इसका रजिस्ट्रेशन फॉर्म है। फिलहाल यहाँ का रजिस्ट्रेशन चल रहा है। इफ़ यू विश आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। इस बार एक नया मेडिकल कॉलेज मध्य प्रदेश में ऐड हुआ है, सुख सागर मेडिकल कॉलेज, जो कि जबलपुर के अंदर पड़ता है। इसके बाद मणिपुर और मेघालय स्टेट्स ने भी अपनी काउंसलिंग पहले से स्टार्ट कर दी थी। पौंडीचेरी ने भी अपने फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग का रजिस्ट्रेशन करा लिया है, चॉइस फिलिंग ले ली है। अब इसको डायरेक्ट सिर्फ अपना अलॉटमेंट देना है। मोस्ट प्रॉब्ली एमसीसी के फर्स्ट राउंड के रिजल्ट के बाद पौंडीचेरी भी अपना रिजल्ट निकाल देगा। अदर स्टेट वाले बच्चों ने भी ये पौंडीचेरी में फॉर्म फिल किया था और गवर्नमेंट कॉलेज में भी एनआरआई कैटेगरी से पौंडीचेरी में एप्लीकेशन गए हैं। पंजाब का भी यही स्टेटस है, फर्स्ट राउंड के एप्लीकेशन पंजाब में हो चुके हैं, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हो चुके हैं। अब पंजाब फिलहाल अपनी चॉइस फिलिंग निकालेगा और फिर आपको यहाँ पे चॉइस फिलिंग करनी होगी। अपनी फीसेस देखने के बाद कॉलेज अपने स्कोर के हिसाब से सेलेक्ट करेंगे। पंजाब ने इस बार क्लियर कर दिया था कि अदर स्टेट वाले बच्चे ओनली बीडीएस की काउंसलिंग के लिए एलिजिबल है पंजाब में, फॉर एमबीबीएस वो अपने स्टेट को ही वेटेज देगा। राजस्थान का भी फर्स्ट राउंड का रजिस्ट्रेशन निकल गया था 27 दिसंबर को यहाँ का फर्स्ट राउंड का रजिस्ट्रेशन मिस हो गया है। अदर स्टेट वाले बच्चे यहाँ पे फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन कर सकते थे, लेकिन उनको जो काउंसलिंग करने का में जो पार्टिसिपेट करेंगे वो सेकंड राउंड से करेंगे। फर्स्ट राउंड में राजस्थान सिर्फ अपने स्टेट के बच्चों के साथ ही काउंसलिंग करेगा। अदर स्टेट वाले बच्चों ने एनआरआई कैटेगरी से गवर्नमेंट कॉलेज के लिए भी राजस्थान में अप्लाई किया है। इनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तीन जनवरी को है। आप लोग को R U H S medical college Jaipur जाना है, इसको आप मिस ना करें। अगर आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं करते हो तो आप फर्दर काउंसलिंग से आउट हो जाओगे। तो अगर आप अदर स्टेट से और राजस्थान में काउंसलिंग करना चाहते हो, फर्स्ट राउंड में अगर आपसे फॉर्म मिस हो गया है तो भी कोई नर्वस होने की बात नहीं है। सेकंड राउंड में दोबारा से फॉर्म मिस निकलेगा तो आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करके चॉइस फिलिंग कर सकते हो। वैसे भी फर्स्ट राउंड में राजस्थान में चॉइस फिलिंग अदर स्टेट की कंसिडर नहीं की जाएगी मैं मेन कैटेगरी से। स्टेट वाले बच्चे प्राइवेट कॉलेज, गवर्नमेंट कॉलेज सबके लिए फर्स्ट राउंड में काउंसलिंग करेंगे। एक्टिविटी आपकी ऑनलाइन होगी।
तो जैसे आप देख रहे हो कि सारे स्टेट में रजिस्ट्रेशन निकलता जा रहा है, कुछ स्टेट चॉइस फिलिंग भी करवा रहे हैं, कुछ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी करा रहे हैं, बट बेसिकली आपको रिजल्ट आपको देखना को कहीं का नहीं मिला है। इसका बेसिक सा रीज़न यही है बिकॉज अभी एमसीसी ने अपना फर्स्ट राउंड का रिजल्ट नहीं निकाला है, इसलिए स्टेट कोऑपरेट कर रहे हैं, वेट कर रहे हैं। होपफुली सिक्स जनवरी के बाद अब धीमे धीमे टाइम काफ़ी पास आ गया है, एक हफ्ते की बात है, एक हफ्ते भी देखते देखते निकल जाएगा। उसके बाद फिर आप लोग फुल फ्लैश काउंसलिंग करोगे, एमसीसी भी करोगे, साथ में अपने स्टेट्स भी करोगे। We wish you all the very best for the best allotment. इसके बाद तेलंगाना एक बड़ा स्टेट है, तेलंगाना के एप्लीकेशन अभी स्टार्ट नहीं हुए हैं। अदर स्टेट वाले बच्चे भी यहाँ पे सीट लेने के लिए वेट करते हैं और साथ में स्टेट वाले बच्चों के लिए भी इस बार तेलंगाना में लास्ट ईयर के मुकाबले कट ऑफ थोड़ा छः से सात नंबर तक नीचे जा सकता है in the government category. Tripura भी काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टेट है, एक ही प्राइवेट मेडिकल कॉलेज है, ओपन स्टेट का स्टेटस है, इसमें कम फीस का कॉलेज है, तो त्रिपुरा का भी एप्लीकेशन फिलहाल अभी स्टार्ट नहीं हुआ है। यूपी का एप्लीकेशन स्टार्ट नहीं हुआ है। आंध्र प्रदेश, वेस्ट बंगाल, उत्तराखंड, ये इंपॉर्टेंट स्टेट से इनका फिलहाल एप्लीकेशन स्टार्ट नहीं हुआ है। होपफुली छः तारीख से पहले भी आप देख सकते हो इनमें से एक दो स्टेट्स अपने फॉर्म निकाल सकते हैं और रजिस्ट्रेशन स्टार्ट कर सकते हैं। उड़ीसा में फ़िलहाल अभी काउंसलिंग होल्ड पे है, फॉर्म नहीं निकला है। उड़ीसा एक क्लोज स्टेट है, दो प्राइवेट मेडिकल कॉलेज है, लेकिन उड़ीसा वाले ही बच्चे उसमें काउंसलिंग करा सकते हैं, हाईटेक मेडिकल कॉलेज। महाराष्ट्र आज तीस तारीख से अपना एप्लीकेशन स्टार्ट कर रहा है और पाँच जनवरी तक यहाँ पे रजिस्ट्रेशन चलेंगे। तो महाराष्ट्र के जो स्टूडेंट्स हैं, सभी स्टूडेंट जिन्होंने नीट को क्वालिफाई किया है, आप अपना फिलहाल यहाँ पे इनरोलमेंट कर सकते हो और डॉक्यूमेंट अपलोडिंग कर सकते हो। फिफ्थ से पहले पहले आपको करना है for all the medical courses, M B B S, B D S, B M S, B H M S, B U M S, B S L P, किसी भी कोर्स में आपको बी पी टी एच में किसी में भी एडमिशन लेना है तो सब नीट के थ्रू और सब इसी काउंसलिंग से आपको अलॉटमेंट मिलेगा। तो it is very much compulsory for each and every student of Maharashtra that they should at least enroll in this counselling. इसकी ऑफिशियल वेबसाइट mahacity dot O R G है, वहाँ पर जाके आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। अब अदर स्टेट वाले बच्चे अगर महाराष्ट्र के अंदर अप्लाई करना चाहते हैं तो एक कोटा होता है जिसको हम इंस्टीट्यूशनल कोटा बोलते हैं। इसमें बेसिकली फ़ीस आपकी काफ़ी हाई हो जाती है, फोर टाइम्स हो जाती है, यानी कि आप एक ऑन एन एवरेज देख सकते हो कि थर्टी से थर्टी फाइव लाख रुपीज़ की फ़ीस आपकी पर ईयर की बनती है, यानी कि कॉस्ट ऑफ education आपका वन पॉइंट फाइव सी आर से ऊपर का आ जाता है। अगर आप ये बजट दे सकते हो तो आप भी महाराष्ट्र में इनरोलमेंट कर सकते हो अदर स्टेट वाले बच्चे। कॉमन स्टेट कोटा फीस पे आप एलिजिबल नहीं हो। तो ये फार्मूला महाराष्ट्र ने लास्ट ईयर से स्टार्ट कर दिया था। काफ़ी ज़्यादा फीस होने की वजह से ज़्यादा एप्लीकेशन इसके अंदर नहीं आते अदर स्टेट से। फिलहाल महाराष्ट्र वाले बच्चे सब इसमें एप्लीकेशन कर सकते हैं। झारखंड की काउंसलिंग अभी फ़िलहाल रुकी हुई है, हरियाणा की भी रुकी हुई है, होपफुली जल्दी स्टार्ट हो जाएगी। बिहार की भी रुकी हुई है। और उसके बाद चंडीगढ़ ने भी अपना रजिस्ट्रेशन निकाल दिया है, ट्वेंटी एट से स्टार्ट किया है, इलेवन जनवरी तक लंबी डेट है। चंडीगढ़ में काफ़ी लोगों को कन्फ्यूज़न है, पंजाब वाले बच्चे ये बोलते हैं कि पंज-, पंजाब के अंदर आता है चंडीगढ़, लेकिन बेसिकली चंडीगढ़ में यूटी वाले बच्चे, यूनियन टेरिटरी वाले बच्चों को ही कंसिडरेशन दिया जाता है। केवल चंडीगढ़ के लिए ये एप्लीकेशन है, रेस्ट ऑफ इंडिया को यहाँ पे अप्लाई नहीं करना है। जो इसके अंदर एनआरआई कोटा की जो सीट है जीएमसी चंडीगढ़ के अंदर, इसमें रेस्ट ऑफ इंडिया अप्लाई तो कर सकता है, लेकिन पहला प्रेफरेंस चंडीगढ़ के स्टूडेंट्स को ही दिया जाएगा, भले अदर स्टेट का बच्चा मेरिट में भी हाई हो। उसके बाद छत्तीसगढ़ की काउंसलिंग अभी फिलहाल रुकी हुई है, होपफुली ये भी काउंसलिंग जल्दी स्टार्ट हो जाएगी। पीजी के नोटिफिकेशन छत्तीसगढ़ के अंदर आ चुके हैं।
और अंडमान निकोबार जो कि लास्ट स्टेट है, इसकी भी काउंसलिंग अभी फ़िलहाल रुकी है। तो ये था पूरे इंडिया का अपडेट। फिलहाल जहाँ कहाँ पे काउंसलिंग चल रही है तो आप देख सकते हो कि registration basically around more than twelve states में फ़िलहाल अभी चल रहे हैं। और एमसीसी ने भी नया नोटिस कल जो निकाला था, इसमें डॉक्यूमेंट अपलोडिंग अभी चल रहा है। अगर आप अपनी कैटेगरी को चेंज करना चाहते हो फ्रॉम इंडियन टू एनआरआई, तो आप अपनी कैटेगरी चेंज कर सकते हो। कैटेगरी चेंज करने के बाद भी आप एनआरआई कैटेगरी से भी चॉइस फिलिंग कर सकते हो, प्लस आप मैनेजमेंट कैटेगरी से भी चॉइस फिलिंग कर सकते हो फ्रेंड। बट जो एडिशनल कैटेगरीज होती हैं, जैसे कि मुस्लिम माइनॉरिटी कोटा होता है या जैन माइनॉरिटी कोटा होता है, वो उसका बेनिफिट आपको नहीं मिलता है। काफ़ी स्टूडेंट को ये डाउट होता है कि स्टेट की काउंसलिंग में भी क्या मेरा माइनॉरिटी कोटा चला जाएगा। स्टेट की काउंसलिंग में आपका माइनॉरिटी कोटा नहीं जाएगा। जो डीम्ड के अंदर जो मुस्लिम माइनॉरिटी की सीट है, जैसे कि हमदर्द मेडिकल कॉलेज और एनापोया मेडिकल कॉलेज मैंगलोर, उसमें आपको बेनिफिट नहीं मिलता है। बट स्टेट की काउंसलिंग में आपको प्रॉपर बेनिफिट्स मिलेंगे सारे, आप जो, जो भी आप कम्युनिटी से के अंदर आते हो उसका सारे बेनिफिट्स मिलेंगे। तो फ्रेंड ये था आपका लेटेस्ट अपडेट। फिलहाल आप लोग के पास सारी इन्फॉर्मेशन है काउंसलिंग की। फिलहाल आप अपना रजिस्ट्रेशन करते रहिए अपने स्कोर के हिसाब से। काउंसलिंग ही बेसिक चीज़ है जिसको आपको करना है, और प्रॉपर काउंसलिंग करके चॉइस फिलिंग करके जो आपको अलॉटमेंट लेटर मिलेगा उसी के थ्रू आपकी ज्वाइनिंग होगी friends. So this is all for today friends. Thank you so much for watching us. All the very best for your NEET counselling activities friends. Thank you so much.